Hey guys, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी एक सिंपल सा neck design. उसके लिए मैंने चैपी ले ली है और यहाँ पे मैं थ्री इंचेस पे इसकी चौड़ाई का निशान लगा रही हूँ और इसके नीचे हम लोग इसको सीधा करते जाएंगे। थ्री इंचेस पे मैं एक और निशान लगाऊंगी और गहराई मैं इसकी पाँच इंच रखूँगी। उसके बाद मैं इसका एक कट लगाऊंगी। दोनों को ज्वाइन करने के बाद मैं अंदर से इसको एक राउंड शेप दे लूँगी। तो राउंड शेप देने के लिए मैं 1.5 इंचेस पे एक निशान लगा लूँगी और नीचे से हम लोग वी बनाने के लिए एक 2.5 इंचेस पर निशान लगा लेंगे। इसका, इसको मैंने ज्वाइन कर लिया है और अब मैं 2.5 इंचेस पे जो निशान लगाया था उसको एक वी शेप दूँगी। नीचे से मैं 0.5 इंचेस छोड़ के इसकी कटिंग करूँगी। यहाँ अब मैं गले के साथ साथ निशान लगाती जाऊँगी जहाँ से हमने कटिंग करनी है। वी के साथ साथ भी हम लोग इसी तरह जो ऊपर से मेजरमेंट ली है या 0.5 इंचेस का फासला दे के निशान लगाते जाएंगे और अब इसकी मैं कटिंग कर लूँगी। कटिंग हमारी हो गई है और अब मैं कपड़े पे इसको अटैच कर लूँगी और साइडों से 0.5 इंचेस का कपड़ा छोड़ के कटिंग कर लूँगी। यहाँ अब मैं दो कट्स लगा रही हूँ ताकि हम लोग जब कपड़ा इसको अंदर फ़ोल्ड करना होगा तो ये इजीली फ़ोल्ड हो जाए। उसके बाद जो हमारी शर्ट का फ्रंट हिस्सा है मैंने उस पर गले को रखा है और इसके बिल्कुल मिड में आपने इसको रखना है। बीच में से चाहे आप लोग एक रफ़ स्टिच दे लें ताकि गला आगे पीछे ना हो, या पिन अप भी कर सकते हैं आप लोग। मैंने यहाँ पिन अप कर लिया है और उसके बाद आ, मैं चैपी के बिल्कुल साथ साथ इस पे सिलाई लगा लूँगी। गला लगाते हुए आप लोगों ने ये ध्यान रखना है कि चैपी का जो कपड़ा, चैपी वाला जो कपड़ा है वो बिल्कुल आगे पीछे नहीं होना चाहिए, नहीं तो इससे एक कंधा बड़ा और एक छोटा हो सकता है या गला आपका टेढ़ा हो सकता है। यहाँ अब मैं निशान लगा के देख लूँगी कि ये बिल्कुल मिड में है या नहीं। अंदर से सिलाई लगाने के बाद जो कपड़ा हमारा अंदर का है वो मैं उसकी कटिंग कर लूँगी। बिल्कुल साथ साथ से आपने एक पैर के फासले से कटिंग कर लेनी है और अंदर छोटे छोटे कट्स लगा देंगे ताकि ये गला हमारा अंदर की तरफ अच्छे से फ़ोल्ड हो जाए। गले को अंदर की तरफ फ़ोल्ड करके इसको अच्छे से ऊपर से आपने प्रेस कर लेना है। इसके बाद आप लोग इसकी तरपाई भी कर सकते हैं और इसके ऊपर मशीन से सिलाई भी लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए। Thank you for watching.